दोस्तों कर आप सबको भी Facebook के Messenger में No Messages वाली Problem जो है देखने को मिल रहे हैं गाइस तो यहाँ पे आज की इस वीडियो में आपको बदाएंगे कैसे आप इसको fix कर सकते हैं यहाँ पे मैं iPhone में भी बदाऊंगा कैसे आप इसको fix करेंगे प्लस अगर आप चाहते हैं गाइस यहाँ पे Android फोन में भी अगर आपको यह issue आ रहा है तो उसमें आप कैसे इसको fix करेंगे सारा कुछ आज आपको आपको बदाने वाला हूँ यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा important होने वाली है अगर इस वीडियो पे आप नए आए हैं तो please वीडियो को like कर दे साधी साथ हमारे इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को भी subscribe ज़रू कर दे क्योंकि ऐसे ही कमाल के content आपके लिए हम लाते रहते हैं तो guys अगर आपको यहाँ पे messenger में कोई भी problem आ रही है जैसे no messages वाली problem आ रही है तो आपको यहाँ पे long press करके रखना है यह सबसे पहले मैं iPhone के में बता रहा हूँ तो आपको यहाँ पे remove app कर देना है यहाँ दोस्तों आपको अपने delete कर देना है delete करने के बाद में guys आपको यहाँ पे again से app store पे जा करके messenger app को download कर देना है जैसे guys आप इतना करेंगे तो आपकी problem यहाँ पे successfully fix हो जाएगी without any problem guys आप यहाँ पे messenger application को use कर पाएंगे आप guys यहाँ पे मैं दूसरा आपको तरीका बताने वाला हूँ वो आपको है यहाँ पे Android phone में बताने वाला हूँ क्योंकि जो iPhone है guys इसमें केवल और केवल आप यहाँ पे और कोई option नहीं है तो आपको delete ही करना पड़ेगा इसके बाद में again से आपको account login करना पड़ेगा लेकिन Android में आप विना अनिस्टाल के भी इसको fix कर सकते हैं करेंगे चलिए guys मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं तो आप guys यहाँ पे दिख सकते हैं मेरे पास में एक Android phone है guys अब मैं आपको बदाऊंगा कैसे आप यहाँ पे Android में अगर यह problem आपको देखने को मिल रही है तो कैसे हैं आप messenger वाली problem को fix कर सकते हैं सबसे पहले guys आपको यह चेक करना है कि आपका जो messenger application है वो यहाँ पे latest version में updated है या नहीं तो आपको play store पे जाना पड़ेगा यहाँ पे आप messenger लिकी search कर लेना अगर आपका यहाँ पे messenger application latest version में updated नहीं है तो सबसे पहले guys आपको latest version में update कर लेना है क्योंकि बहुत सारे bugs issues आते रहते हैं तो update करने के बाद में यही bug और issue fix हो जाएगा इसके बाद में guys अगर फिर भी आपका issue fix नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पे messenger application पे long press करके रखना है app info पे जाना है guys और यहाँ पे नीचे आपको देखने को मिल जाएगा force stop को option तो आपको guys यहाँ पे force stop कर देना है अपने messenger application को इसके बाद में guys क्या करना है कि आपको यहाँ पे storage वाले option पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे clear cache और clear data कर देना है normal जो भी problem या bugs होती है clear cache और clear data करने से fix हो जाती है तो जैसे guys आप इतना करेंगे तो again से आपको अपना messenger का account लॉग इन करना पड़ेगा क्योंकि आपका account यह लाग आउट हो जाएगा again से आपको लॉग इन करना पड़ेगा और उसके बाद में आपकी messenger में जो भी messages वाली problem है वो यहाँ पर fix हो जाएगी अगर guys इस्टिल आपकी problem आपको face करनी पड़ रही है आपका problem जो फिक्स नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है messenger का कोई old version डाउनलोड कर लेना है जहां दोस्तों google पर आप जाएगे messenger old version के साच करेंगे तो old version इसके आजाएगे इसके previous version को आपको अलग-अलग version को डाउनलोड कर लेना है अलग-अलग version को try कर लेना है क्योंकि guys यहाँ पर यह जो problem है कुछ-कुछ version में आ जाती है तो हो सकता है जो भी version आपके phone में भी पढ़ा हो उसमें यह problem चल रही हो और इस वज़े से आपको यह issue जो है फेस करना पड़ रहा है तो आप प्रिवियस वरजन अलग-अलग version ट्राई कर ले आपकी problem जो है यहाँ पर 100% जो हो जाएगी अगर guys आपको कोई और help चाहिए या अगर आपकी problem इस्टिल फिक्स नहीं हो रही है अगर आप मुझसे help चाहते हैं तो आप मुझे मेरी Instagram ID पर message कर सकते हैं टेक्नो रेंज ओफिसिल करके guys मेरी Instagram ID है तो आप guys यहाँ पर मुझे message कर देना और मुझे अपनी problem जो है बता देना मुझे following कर लेना मैं आपकी problem जो है guys यहाँ पर fix करने वाला हूँ तो यह मेरी Instagram की ID है guys जल्दी से जाकर करके आप लोग follow कर लीजे अगर आपको किसी भी app से related कोई भी problem आते guys मैं आपर fix करता हूँ बस यहाँ पर आपको थोड़ा सा wait करना रहेगा क्योंकि मैं messages का reply करता हूँ लेकिन काफि सारे messages request होते हैं इस वज़े से थोड़ा सा आपको wait करना पढ़ सकता है उम्मीद करता हूँ guys यह information आपको ज़रूर पसंद आई होगी वीडियो आपके लिए helpful रहे हो तो please वीडियो को like कर दें चैनल पर ने आए subscribe वी कर दें मिलते किसी और interesting वीडियो में तब तक के लिए जैहीन वंदे मात्रम